नमस्कार और स्वागत है आप सभी का RANKERS GURUKUL यूट्यूब चैनल पर। मैं राधिका गुप्ता और जैसा कि आप सभी जानते हैं, आप लोगों की इस 21 दिन 21 मैराथन में लगातार हमने अपने कंप्लीट टॉपिक्स को शुरू किया और ऐसे ही इसी क्रम में आज बात करेंगे अगले एक टॉपिक की जिसका नाम है मानव की आंखें, Human eye, जो अपने आप में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके आने वाले एसएससी, रेलवे सभी एग्जाम्स में होने वाला है। देखिए, ये टॉपिक मैं स्पेशली ये नहीं कहूंगी कि आपके सिर्फ रेलवे में आएगा, ये तो वो टॉपिक है जो हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज अपने 21 दिन 21 मैराथन के आपके अगले दिन के बारे में, यानी कि लगातार आप लोगों ने अपने लगभग 17 दिन पूरे कर लिए हैं, आज 18वां दिन है। रेगुलर क्लासेस आप लोग की चल रही हैं वन शॉट सीरीज में, यानी कि वन शॉट एक दिन में एक चैप्टर एनसीईआरटी पर आधारित हम यहाँ पर कवर कर रहे हैं। तो आशा करूंगी आप सबने भी बहुत अच्छे से बहुत कुछ सीखा है और उसी क्रम में आगे भी एक और टॉपिक हम यहाँ पर करने वाले हैं। सभी को ऑडियो वीडियो क्लियर आ रहा है? गुड मॉर्निंग, नमस्कार, राम राम। भाई सेशन को कर देना जल्दी से एक बार शेयर अपने सभी भाई बंधुओं दोस्त यारों तक कि सुबह के बज चुके हैं 11। एज ऑलवेज मैम आपकी लाइव है। अब बारी है आपकी कि आप सभी ने जो मिलकर के डे, डे वन पर जो एक वादा किया था ना कि मैम लगातार 21 दिन हम भी आपके साथ नोट्स बनाएंगे, तैयारी करेंगे। चलिए शुरू करते हैं, उसी वादे को आगे निभाते हैं। ये कंप्लीट साइंस आपके ALP, RPF आने वाले एनटीपीसी हर एक एग्जाम में मदद करेगा। साथ में आज का टॉपिक तो बहुत ही प्यारा है जिसमें मैम हम उन आंखों के बारे में बात कर रहे हैं जो आंखें इस पूरे दुनिया को, इन सभी चीज़ों को देखने में हमें काबिल बनाती हैं। तो ये इस पूरी सीरीज के अंदर ये पूरा यूट्यूब पर फ्री है, आप सभी जानते हो। और आज का मुद्दा है आंखों का, यानी कि आईज का। सब कुछ क्लियर है? देखो बफरिंग वगैरह कुछ भी नहीं हो रहा है। एक बार सेशन को पहुंचा देना दोस्त यार सभी तक। तो आपको सबसे पहले एक चीज़ बता दूं कि आप सभी को लगता है ना कि मैम पेपर में क्वेश्चन कैसे आते हैं, ठीक है। कल भी हमने एक डिस्कशन यहाँ पर किया था कि क्या कंप्लीट 50 नंबर के लिए अगर RPF में भी बात की जाए तो कैसे कैसे आप पढ़ाई कर सकते हो। तो देखिए भाई, आपका एक सवाल यहाँ पूछा भी जा चुका है, मैं अभी इसकी थ्योरी आपको पढ़ाऊंगी, जस्ट एक देख लीजिए सवाल क्या आता है कि एक person with this can see nearby object clearly but can not see distant object separately. इससे पीड़ित व्यक्ति पास की वस्तुओं को स्पष्ट रूप से देख सकता है लेकिन दूर की वस्तुओं को अलग से या साफ से देख नहीं सकता। ये सवाल आपका आया हुआ है RPF constable 18 जनवरी 2019 के पेपर में, जब आपसे ये प्रश्न पूछा गया था। तो आंखों से संबंधित सवाल भी बढ़िया बढ़िया आपसे पूछे जाते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आज आप सब मुझे देंगे सेशन के एंड में। एंड में यानी कि जब हम सारी चीजें समझ लेंगे तब आप अपने आप बताएंगे सही उत्तर क्या होगा। हालांकि आप दे भी रहे हैं सही, बट पहले समझते हैं फिर आगे बढ़ेंगे। तो कहानी क्या है कि मैम हम बात कर रहे हैं अपनी इन नेत्रों के बारे में, इन आंखों के बारे में जो तुम्हें दुनिया को देखने में रंगीन हो चाहे ब्लैक और वाइट हो उसमें मदद करती हैं। अब आपको आंखों का सिर्फ बाहरी भाग दिखाई देता है, बट पीछे से ये पूरी की पूरी एक आई बॉल है जो कि पूरे इस विजन के प्रोसेस में मदद करती है। यूजुअली हम क्या कहते हैं कि भाई हमें कोई भी चीज़ दिख रही है तो वो किसकी मदद से दिख रही है? हमारी आंखों की मदद से। लेकिन उसको हम पहचान पाते हैं जब हमारा ब्रेन कहता है कि तुमने जिसको देखा वो कौन थी या कौन था या कैसे दिखाई दिए या कब उनको कभी पहले भी कहीं देखे थे कि नहीं देखे थे। तो कुल मिलाकर के ये सारा काम देखने का एक अंग जिसको जिम्मेदारी हम देते हैं वो है हमारी आंखें। हमें सिर्फ एक इतना सा पार्ट होता है जो विजिबल होता है, बट इसके पीछे का भाग जो हम नहीं देख पाते हैं ना, वो होती है ये पूरी की पूरी आई बॉल, जिसको आप देख सकते हो कुछ इस प्रकार से ये व्यवस्थित होती है। और इस पूरी आई बॉल के अंदर से एक नस ये निकल के जा रही होती है तुम्हारे ब्रेन तक, यानी कि मस्तिष्क तक इंफॉर्मेशन को लेकर जाने का काम करती है ये वाली एक अलग से जो नस हमें दिखाई दे रही है। अब मुझे एक बात जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए कि मैम ये सारी कहानी तो ठीक है, लेकिन अगर हम इस आंख को देखेंगे तो कई बार हमने ये भी सुना है कि आई डोनेशन किया जाता है, नेत्रदान किया जाता है, तो क्या हम पूरी की पूरी आई बॉल निकाल के दे देते हैं क्या किसी को जब डोनेट करते हैं तो? क्यों भाई एक बार कमेंट सेक्शन में बताओ कि कोई हिस्सा, कोई पार्ट डोनेट किया जाता है या पूरी आई बॉल ही आप निकाल करके डोनेट कर देते हैं? क्योंकि ये एक बहुत बड़ा दुविधा का एक विषय है। जो जानता है आंखों के बारे में बहुत अच्छा है, जो नहीं जानता उनको ये सारी चीज़ें आज के सेशन में क्लियर हो जाएंगी। ठीक है। अच्छा, एक चीज़ पर ध्यान देना कि देखिए हम ये मान करके आपको तैयारी इस पूरे 21 दिन 21 मैराथन में करा रहे हैं कि आपको बिल्कुल भी मतलब साइंस में ना जीरो लेवल है, आपको कुछ भी नहीं आता है। क्योंकि अगर हम बेसिक से आपको बता रहे हैं तो भाई कुछ ऐसे भी होंगे जो ऑलरेडी पढ़ लिए होंगे, अगर पढ़ा है बहुत अच्छी बात है, एक रिवीजन हो जाएगा आपका, और अगर नहीं पढ़े हो तो उन सभी को यहाँ पर मदद मिलने वाली है जो आज तक इस टॉपिक को नहीं पढ़े या पहली बार पढ़ रहे था। तो ये टेंथ क्लास में भी, बट कोई बात नहीं मैम, करते हैं इसको शुरू। तो देखिए ये हमारी आंख होती है, इसके अंदर एक लेंस पाया जाता है। यूजुअली हम कहते हैं कि हमारी आंखों के अंदर क्या उपस्थित है, एक लेंस। उस लेंस का नाम होता है कॉन्वेक्स लेंस। ठीक है, ये हमारी इमेज को बनाने में मदद करता है, हमारी छवि को बनाने में मदद करता है। ये आप देख सकते हो किस प्रकार से पूरी की पूरी हमारी आई बॉल यहाँ पर उपस्थित दिख रही है। मतलब हमें जो हिस्सा दिखता है ना वो पूरी उस हड्डी के अंदर बैठा हुआ। ये क्या है मैम? ये पूरा एक बोन ही तो है। इधर ध्यान दे लो यार पहले।
ये पूरी एक हड्डी का ढांचा ही तो है जहां पर हमारी आंखें स्थित होती हैं। सबके अंदर दो आंखें हैं, है ना, सबके अंदर दो आंखें हैं। किसे छोड़कर मैम? के उसको छोड़ करके एक केंचुए को। अर्थवॉर्म में एक भी आंखें नहीं होती, वहां कुछ कंपाउंड आंखें होती हैं, वो भी अलग विषय है। यहाँ पर हमारी आंख कुछ इस प्रकार से दिखती है, जिस आंख के अंदर हम देखते हैं कि पीछे से एक नस निकलती है हमारे ब्रेन तक सूचनाओं को ले जाने वाली। लेकिन ये तो मुझे ऊपरी भाग दिखा, इसके अंदर तीन लेयर पाई जाती हैं। ये वाला हिस्सा जो आप देख पा रहे हो इसे हम लेंस कहते हैं। ये जो आप देख रहे हैं इस सिरे को हम कहते हैं कि ये हमारी आंखों में लेंस पाया जाता है। लेकिन ऊपर से अगर हम स्ट्रक्चर को पूर्ण रूप से समझें और पढ़ें तो यहाँ पर तीन झिल्लियों से मिलकर के बना होता है। देखिए सबसे पहले सबसे बाहर वाली एक लेयर आ रही है जिसको नाम दिया जाता है स्क्लेरा का। क्या नाम देते हैं? सबसे बाहर वाली लेयर को स्क्लेरा का नाम देते हैं। ये व्हाइट कलर का भाग होता है जो बाहरी आप रूप देखते हो ना आंखों में, ये बाहर की तरफ पूरा पीछे से व्हाइट पार्ट दिखाई देता है। ये आप देख पा रहे हैं, ये बाहर वाला भाग जो हमें सिर्फ व्हाइट कलर का दिख रहा है, इसको स्क्लेरा कहा। इसके अंदर फिर एक और लेयर आती है जिसको हम नाम देते हैं कोरॉइड का, और इसके अंदर एक और लेयर बनती है जिसको हम नाम देते हैं रेटिना का। अब मैम देखो आप कैसी बातें कर रहे हो, हमें तो ना बस एक ही नाम सुना है रेटिना। हमने आंख पढ़ी और आंखों में एक ही चीज जानी है कि रेटिना होता है। रेटिना सबसे अंदर का सबसे इनर लेयर जिसे आप कहते हो, ये वो भाग है जहां पर क्या उपस्थित होती है आपकी इमेज फॉर्मेशन, यानी कि यहां पर हमारी छवि बनती है। ठीक है, इसी को कहते हैं हम इमेज फॉर्मेशन। तीन लेयर हैं और तीनों का अलग अलग रूप है, अलग अलग काम है। सबसे बाहर वाली को मैंने इस व्हाइट वाले पार्ट को स्क्लेरा का नाम दिया। ये स्क्लेरा जो है वो पहला भाग है, कोरोइड दूसरा है, रेटिना तीसरा है। ये आगे की तरफ से और पीछे की तरफ से पूर्ण रूप से कुछ इस प्रकार से झिल्लियां जो हैं वो आपकी बनी हुई हैं। तो मैडम अगर हम इसमें बाहर के भाग को देखें जो हमें दिखता है, ठीक है, इधर देखो भाई, ये जो बाहर का भाग तुम्हें दिखाई देता है वहां पर क्या है? अंदर तो हमने मान लिया कि तीन लेयर्स पाई जाती हैं, स्क्लेरा है, फिर बीच में कोरोइड होती है, फिर अंदर वाली रेटिना है जहां पर छवि बन रही होगी। ठीक है, इसी रेटिना का ये देख रहे हो, ये अंदर वाली झिल्ली है रेटिना, यहाँ से एक नस निकलती है जिसको हमने नाम दिया है ऑप्टिक नर्व। ये ऑप्टिक नस क्या है? कहीं पर भी अगर आंखों की चर्चा हो रही है, आंखों के डॉक्टर की बात हो रही है, आंखों के अध्ययन की बात हो रही है, तो एक वर्ड याद रखिएगा, ऑप्थेल्मो। ठीक है, अभी आधों को यही होश नहीं आया है कि मैडम सुबह के बज चुके हैं ग्यारह, रोज लगातार जैसे क्लास चल रही थी वैसे ही अभी क्लास आपकी चल रही है। ठीक है, अगर कोई अभी किसी और संशय में है या किसी और से वार्तालाप में व्यस्त है तो भैया ये समय वो नहीं है जहां पर तुम अपना टाइम खराब करो। ये समय वो है जब आने वाले एग्जाम से पहले आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो कि एग्जाम तो आ जाएगा लेकिन उससे पहले मैं ज़रा बढ़िया करके अपनी तैयारी को इस प्रकार से कर लूँ कि सिलेक्शन एक बार में पक्का हो जाए। और यकीन मानो आज मेरे साथ यहाँ पर इस पूरी इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन में जितने भी भाई बंधु जुड़े हैं लगातार पहले दिन से, और जो भी इस पूरी सीरीज को जल्दी से फॉलो कर लेगा ना, उसका साइंस में तो कोई समस्या नहीं आने वाली। मतलब विज्ञान के शत प्रतिशत जो हम कह सकते हैं कि भाई फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायो हो, उसका सारा बेस आप लोगों का बहुत ही मजबूत होने वाला है। बाकी तो कमेंट सेक्शन तो मैडम चलता ही रहता है कि तुम कहाँ मैं कहाँ, है ना। एक बार जल्दी से सेशन को शेयर करके आ जाओ, सभी दोस्त यार भाई बंधुओं तक जो नहीं आ पाए हैं उन तक भी एक बार जल्दी से पहुंचा दीजिएगा। ऑब्जेक्टिव भूलना नहीं है। गोल क्या है मैम? सिलेक्शन लेना, रेलवे में भर्ती अपनी एक बार एक सीट पक्की करनी है। चलिए, तो पीछे के भाग में हमारी तीन झिल्लियां आती हैं। ये आगे वाला जो हमें भाग दिखाई देता है, जो ट्रांसपेरेंट सा भाग होता है, उसको हम कॉर्निया का भाग कहते हैं, ठीक है। उस कॉर्निया के भाग में अगर मैं यहाँ बीच में देखूं तो आपको एक ब्लैक कलर का पार्ट दिखाई देता है जिसको हम पुतली का नाम देते हैं, प्यूपिल का नाम देते हैं। वहीं आपके कुछ रंग भी नजर आता है। देखो भाई, कुछ इस प्रकार से दिखती हैं आंखें। पीछे का भाग तो मैंने तीन लेयर्स में तुम्हें बता दिया कि तीन झिल्लियां कौन कौन सी हैं, एक स्क्लेरा की, कोरोइड की और रेटिना की। ये सब लिखा हुआ मिल जाएगा, थ्योरी अभी सब मिल जाएगी, पहले समझ लो। बड़ा छोटा सा प्यारा सा टॉपिक है ये वाला भाग मैडम जो हमें दिख रहा है, एक ट्रांसपेरेंट सा भाग है दोनों तरफ, कॉर्निया कह दिया। फिर ये हिस्सा जो हमारी आंखों का रंग बता रहा है, इसको कहते हैं आइरिस का भाग। क्या कहते हैं? आइरिस का भाग। आजकल लोगों को प्राकृतिक आंखें तो देखो पसंद ही नहीं है, लोग लगवाते हैं लेंस। यूजुअली इंडियन कलर्स कौन कौन से होते हैं कि भारतीय मूल से जो आंख होती हैं वो आपको दिखाई देती है तो काले रंग की या हल्की सी भूरे रंग की नजर आ जाती है। मतलब मैडम नहीं, हमें जो पसंद है वो क्या पसंद है? हमें पसंद है कि भाई देखिए आंखें जो हैं वो लाल, पीली, नीली, गुलाबी सब अलग अलग रंग की होनी चाहिए। ऐसा ही मानते हो, ऐसा ही आप लोग फील करते हो कि नहीं नहीं लेंस लगवा लेते हैं, प्राकृतिक नहीं है तो क्या हुआ, किसी को अपनी आंखें पसंद नहीं आती, लेकर लेंस लगवा लेते हैं। ये लेंस हानिकारक होता है पहली चीज। और यहाँ जो रंग आता है ना, जितना भी रंग आपको आंखों के अंदर दिखाई देता है वो रंग होता है आइरिस का कलर। किसका होता है ये? आइरिस का रंग कहा जाता है। मतलब ये जो भी कलर आ रहा है, मैं कह रही हूँ लाल है, पीला है, किसी की आंखें जो है वो गुलाबी भी अगर आपको दिखाई दे जाए ना तो बता देना भैया आइरिस का रंग है ये। और बीच वाला भाग, इसे प्यूपिल कहा। क्या कहा? प्यूपिल, पुतली वाला जो भाग जिसे आप कहते हो, ये वो वाला भाग होता है। तो कुल मिलाकर के मान लो अगर तुम कहीं किसी ऐसी जगह पर पहुंच गए हो रात में जहां तुम्हें देख के कुछ डर लग गया है ना, रात में पानी पीने निकले थे मैम बिल्ली बिल्ली दिखाई दे गई और उसकी भी आंखें टिमटिमा रही थी, तो हमारी हालत क्या होगी? ये आंखों की पुतली जो है वो सिकुड़ जाती है।
ऐसा ही होता है ना, आंखों की पुतली छोटी सी रह जाती है, या फिर कहीं किसी ऐसी अवस्था में हो, किसी शौक वॉक में हो, तो आंखें खुली की खुली रह जाती हैं, तब हमारा ये वाला भाग पुतली का डायलेट कर जाता है। तो ये मांसपेशी है जो लगातार कॉन्स्ट्रिक्ट और रिलैक्स करती रहती है। देख रहे हो कैसे इसमें संकुचन भी हो रहा है और ये रिलैक्स भी हो रही है। तो ये पुतली का भाग है। चारों तरफ क्या है, हमारी आइरिस का भाग है। ये दोनों जो व्हाइट पार्ट आपको पूरा दिख रहा है ये कॉर्निया का भाग है। यही पीछे की तरफ जाएगा और स्क्लेरा वाले पार्ट को बना लेगा। मतलब इन टोटल एक पूरी एक लेयर है जो आंखों को बना रही है। बोलिए समझ आया कि नहीं आया भाई? एक थम्स अप का साइन शेयर करो फटाफट से कि मैम हमें क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। बहुत छोटे छोटे से कॉन्सेप्ट अभी सवाल लगवाऊंगी सारे के सारे। तो ये है हमारी आंखें। देखो एक कलर की नहीं होती, बहुत सारे रंग की होती है। ये रंग एक्चुअली में तो नेचुरल बहुत कम मिलते हैं, प्राकृतिक तो बहुत कम मिलते हैं, बट आप प्रेफर करते हो कि यार लेंस लगवा लेता हूँ बढ़िया रहेगा, यही तो चाहते हो। तो जो लेंस लगवाते हैं ना, फिर ऐसे ऐसे कलर की, नीला पीला गुलाबी, आजकल तो वो टिकटॉक वाले जमाने में तुमने देखा होगा हर प्रकार की आंखें करके बैठे। खैर अपने पसंद अपनी चॉइस। आगे बढ़ते हैं। तो भैया ये तो रहे आंखों का रंग। पूछा जाएगा कि ये जो रंग है ये किस कारणवश है, तो आप बताएंगे कि देखिए the colour of eye is the colour of iris, ठीक है, I R I S, आंखों का रंग आइरिस के कारण होता है। तो यही वो भाग है जो आंखों को रंग देने का कार्य करता है। ये बीचों बीच वाले भाग को हम क्या कहते हैं, प्यूपिल कहते हैं। ये वाला भाग क्या कहलाएगा, कॉर्निया कहलाएगा। कॉर्निया जिसको कहते हैं। जो हिंदी माध्यम से हैं वो हिंदी में लिख लें और जो इंग्लिश में है वो इंग्लिश में लिख सकते हैं। इस रंगीन भाग को हमने I R I S के नाम से जाना। ये वो भाग है, ये तीनों वो पार्ट्स हैं जो अपने को दिखाई देते हैं मैम, पीछे का तो हमें कुछ नहीं दिखता बट आगे का तो दिखता है ना। तो ये वो भाग है जो हमको दिखाई देता है, जो हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। अब इससे हटके, मतलब ये वाला पार्ट अगर मैं आगे वाला हटा दूं, पीछे तीन झिल्लियां मुझे दिख गई, ये बीचों बीच में जो बैठा है ये बैठा है हमारा लेंस। ये लेंस ही है जो कि इमेज को बनाने में मदद करता है कि हमारी प्रकाश की किरणें यहाँ से जाती हैं और जाकर के हमारे इस लेंस से गुजरते हुए हमारे रेटिना पर जाकर के छवि बनाती हैं। भाई कहीं ना कहीं तो इमेज बन रही होगी, कोई तो पर्दा होगा जिस पर्दे पे प्रकाश की किरण गुजर रही है एक लेंस के माध्यम से और लेंस जाकर के वो लाइट से आपकी इमेज को बनाकर तैयार कर रहा है।
तो ये लेंस हमारा कौन सा लेंस कहलाता है? इसे हम कहते हैं कॉन्वेक्स लेंस, जो हमारी आंखों के अंदर पाया जाता है। ठीक है, इस लेंस को जरा ध्यान दो भाई। कहते हैं बुढ़ापे में क्या होता है कि आपका जो लेंस है ना वो ढीला हो जाता है। सुना है कि नहीं सुना आप लोगों ने? क्यों कहते हैं बुढ़ापे में ना ये लेंस क्या हो जाता है, ढीला हो जाता है। एक्चुअली मान लीजिए अगर मेरे पास ये लेंस है तो मैं इसको पकड़ के तो रखूंगी, ऊपर देखो ये मांसपेशी आ रही है, ये मांसपेशी क्या करती है, इसको पकड़ करके रखती है, इसको होल्ड करके रखती है। ये मांसपेशियों के ऊपर पूछा जाता है कि कौन सी मांसपेशी पकड़ के रखी है, होल्ड करी हुई है लेंस को, ये कहलाती है सीलियरी मांसपेशी। क्या नाम देते हैं इसे? सीलियरी मसल, सीलियरी पेशी। ठीक है, थ्योरी में अभी ये सारी चीजें वापस से हम लिख लेंगे, पहले समझ लेते हैं कि मैम ये वाला भाग जो इस लेंस को होल्ड करके रखा हुआ है वो हम समझ गए। बुढ़ापा आया, बुढ़ापे में सारी नसें कमजोर हो जाती हैं, सारी मांसपेशियां ढीली हो जाती हैं, ये सीलियरी मांसपेशी भी ढीली हो गई, ये लेंस लड़खड़ाने लगा, मतलब इसका फोकस नहीं बना, और फोकस नहीं बना तो छवि भी नहीं बनी, इसीलिए तुम्हें धुंधला दिखता है बुढ़ापे में। उसी रोग को कहते हैं प्रेसबायोपिया। बोलो समझ आया कि नहीं आया भाई, जल्दी से बताओ एक बार। उसी रोग को कहते हैं प्रेसबायोपिया, जब हमारा विजन ब्लर हो जाता है, धुंधला हो जाता है। क्यों हो जाता है? क्योंकि मैम बुढ़ापे में लेंस डगमगा रहा है, लेंस को पकड़ने वाली मांसपेशी ढीली हो गई है। ठीक है, हाँ अभी सबकी सब बढ़िया है। देखो अभी आप में से भी कुछ ऐसे होंगे जिनको प्रॉब्लम होगी आंखों की, और आप रेलवे का पेपर देने जा रहे हो जहां पर आपकी आई साइट बहुत अच्छी मांगी गई है, छः बाई छः आंखें होनी चाहिए, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, पहले ही जांच करा लीजिए, RPF हो ALP हो, आंखों का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है और वही आंखें हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो कोई समस्या अगर मायोपिया हाइपरमेट्रोपिया की है, कुछ भी अगर है तो पहले ही जांच करवाओ। ठीक है, इसके ऊपर अलग से मैं एक सेशन ले आऊंगी, आपके स्पेसिफिक एग्जाम रिलेटेड जो जो डाउट्स रहेंगे कि किस भर्ती में किस प्रकार की आई साइट चाहिए या क्या चीज़ चाहिए, तो वो अलग से डिटेल में डिस्कस कर लेंगे, है ना। अभी के लिए थोड़ा यहाँ पे फोकस बना लीजिए, और जो भी अभी तक सेशन को पहुंचाए नहीं है भाई, शेयर नहीं किए, एक बार अपने हर भाई बंधु तक क्लास को जरूर से शेयर कर देना। ये काम आपका है, ये वादा आपने किया था कि मैम रेगुलरली 21 दिन तक लगातार हम नोट्स भी बनाने वाले हैं, तो भाई जल्दी जल्दी से एक बार सेशन को शेयर भी कर देना सभी तक कि सुबह के 11 बज चुके हैं। तो ये रहा मैडम लेंस हमारा। इस लेंस के नीचे ये जो हिस्सा आप देख पा रहे हो जो कि यहाँ पर आ रहा है, ये पूरी सीलियरी बॉडी है और उसकी मांसपेशी है जो इसको पकड़ के रखी है। अब आंख में कुछ बचा क्या? आंख में बचा है ये पूरा खाली हिस्सा, देखो इधर, और ये पूरा खाली हिस्सा। भाई आगे कॉर्निया, पुतली, आइरिस सब समझ लिया, पीछे तीन झिल्ली पड़ी कि एक स्क्लेरा है, एक कोरॉइड है, एक रेटिना है। ठीक है मैडम, ये बीच में लेंस है। अब यहाँ और यहाँ पर भरा होता है एक लिक्विड, एक द्रव्य। उस द्रव्य को हम क्या कहते हैं? इस वाले लिक्विड को नाम दिया जाता है आपका एक्वस ह्यूमर। ठीक है, इसको पानी का रंग होता है क्या? ब्लू कलर का, उसको एक्वस वर्ड भी इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर ब्लू कलर से एक्वस याद रखेंगे कि यहाँ पर जो द्रव्य है उसको एक्वस ह्यूमर कहा जाता है, और यहाँ पाया जाता है विट्रियस ह्यूमर।
ठीक है, आगे वाला एक्वस और पीछे वाला विट्रियस ह्यूमर, ये दो द्रव्य जो हैं वो यहाँ आपकी आंखों में भरे होते हैं। तो कुल मिला के अगर मैं अपनी आंख को देखूंगी तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देती है। आंखों के लिए दो वर्ड्स और याद रखिएगा कि अगर आपसे पूछा जाए स्टडी ऑफ आई क्या होती है, तो इसे कहते हैं ऑप्थेल्मोलॉजी। ऑप्थेल्मोलॉजी। और डॉक्टर जो आंखों की जांच करता है, ठीक है, इसका जो विशेषज्ञ होता है उसको हम नाम देते हैं ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। तो कहीं पर भी अगर नाम ऐसे आते हैं ना, इसको नेत्र विशेषज्ञ भी कहा जाता है। तो एक तो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट उस व्यक्ति को हम कह रहे हैं, आंखों के अध्ययन को ऑप्थेल्मोलॉजी कह रहे हैं, और ऑप्टिक वर्ड ये भी आंखों के लिए आता है। तो ऑप्टिक है, ऑप्थेल्मो है, ये सब शब्द किसके लिए आते हैं? आंखों के लिए आपके आते हैं। तो कहीं पर भी दिख जाएं समझ जाएंगे कि कहीं ना कहीं हमारी आई रिलेटेड बातें, आंखों से संबंधित बातें जो है वो हो रही हैं। अब मैडम ये आई जो है ना, ये जो आंखें हैं हमारी, स्क्रीनशॉट ले सकते हो जो भी लेना चाहता है, कि लगभग आपने कहा एक, फिर दूसरी कोरॉइड की, फिर तीसरी रेटिना की, ठीक है, फिर ये आगे वाला भाग हो जाता है जहां पर ये लिक्विड जो है वो भरा हुआ है। तो कुल मिलाकर के अगर ये सारे भाग हमारे उपस्थित होते हैं तो यहाँ से एक नस भी तो जा रही है, एक छोटी सी नस जिसे मैंने कहा, क्यों भाई, एक छोटी सी क्या होता है, नस यहाँ पर जा रही होती है, और उस नस के लिए हम क्या कहते हैं, ये होती है ऑप्टिक नर्व। ये ऑप्टिक नर्व का काम क्या होता है कि देखो आपने चीजें देख ली, आपने चीजें देख ली, लेकिन देखने के बाद हमारी ब्रेन का काम, क्योंकि अंदर की छवि जो है सिर्फ वो इमेज ही है, केवल वो एक इमेज होती है जो हमारा दिमाग देखता है। यहाँ से ना ब्रेन तक सूचनाएं जाती हैं, क्योंकि ब्रेन ही वो भाग है जिसका फोर ब्रेन वाला भाग हमने नर्वस सिस्टम में पढ़ा था, आपके विजन में मदद करता है, मिड ब्रेन वाला भाग, यानी कि हम जो देखे हैं उसे पहचानेगा कौन, कि मैम एक मुझे सामने ना कोई दिखी थी, और दिखी थी तो भैया वो कब थी, कौन थी, कहाँ थी, ये बातें तुम्हारा दिमाग ही याद करके बताएगा, दिल नहीं बताएगा, ठीक। तो इन सभी चीज़ों को रिकॉग्नाइज करने का काम देखेंगे ये हमारा सारा कुछ कौन करता है, हमारा ब्रेन करता है। ये लेंस है, जैसा आप देख पा रहे हो, पीछे सारी नसें लगी हुई हैं, लाल और नीली शिराएं और धमनियां, और इसी के साथ हम जो भी देख रहे हैं वो हमारी इमेज कहाँ बन रही है, ये देखिए कि आपने इनको देखा और देखने के बाद इस लेंस से पास होकर के हमारी लाइट की किरणें गईं, लेकिन ये मोहतरमा उल्टी कैसे हो गई कि भाई देखा तो हमने इन्हें सीधा था, अब ये उल्टी कैसे हो गई? क्योंकि दरअसल हमारे रेटिना पे, हमारे इस पर्दे पे जो छवि बनती है ना, वो हमेशा इन्वर्टेड बनती है, सीधी नहीं बनती, उल्टी छवि बनती है। आप बोलोगे मैडम उल्टी बनती है तो हम कैसे पहचानते हैं? हम तो भैया ब्रेन तक सूचना पहुंचा देते हैं, ब्रेन कहता है कि अच्छा तुमने जैसे देखा है, चलो सीधा करके बताता हूँ कौन है। तो हमारी इमेज हमेशा कैसी बनेगी, रियल बनती है, वास्तविक बनती है, रियल एंड इन्वर्टेड, वास्तविक और उल्टी छवि आपकी बनके तैयार होती है। बोलो समझ आया कि नहीं आया भाई? जल्दी से बताओ, एक थम्सअप का साइन फटाफट से शेयर कर दो कि मैम हमें क्लियर हो गया कि नहीं हुआ। आज अगर समझ लोगे तो मैम आधी से ज्यादा आंखों की दुविधा तो हमारी वैसे भी क्लियर हो जाएगी। तो जल्दी से एक बार सेशन को शेयर भी कर देंगे भाई बंधुओं तक और बताएंगे कि भाई क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। ये था मैम वो भाग जहां इमेज बनी, बन करके कहाँ जाएगी, हमारे ब्रेन तक सूचना जाएगी। लेकिन इस पूरे काम में हम कहते हैं कि तुमने देखा होगा कि कुछ लोग क्या करते हैं, बिल्कुल नोटबुक को लेकर के आएंगे और आंखों के पास में लाके फिर पढ़ना शुरू करेंगे, मतलब इतना पास में लाके। क्या ये सही डिस्टेंस है? क्या इससे आपकी आंखों में दिक्कत नहीं होगी? या जब आप मोबाइल पढ़ते हो, मोबाइल भी बिल्कुल सामने ले आते हो। एक्चुअली में हमारी आंखें कितना दूर तक देख सकती हैं, कितना पास देख सक-, देख सकती हैं, उसकी एक सीमा है, उसे कहते हैं पावर ऑफ अकोमोडेशन। यानी कि अगर मैं अपने नियर पॉइंट की बात करूं, नजदीकी पॉइंट बिंदु की बात करूं कि मैं कितना पास तक देख सकता हूं, ठीक है, तो उसे हम कहते हैं नियर पॉइंट। कितना? लगभग 25 सेंटीमीटर के आसपास में ना 25 सेंटीमीटर तक चीजें आप देख सकते हो, उसके आगे तो देख ही सकते हो, लेकिन उससे कम करोगे अगर तो तुम्हें ब्लर दिखना शुरू हो जाता है, इसे नियर पॉइंट कहते हैं। ऐसे ही दूरी की बात करें, अब भैया फार पॉइंट यानी कि दूर तुम कितना देख सकते हो, तो दूर तो मैडम जहां तक नजर जा रही है ना वहां तक देख सकता हूं। तो फार पॉइंट अगर पूछा जाता है तो आप बताएंगे इनफाइनाइट है। इनफाइनाइट का मतलब कितना भी दूर आप यहाँ पर देख सकते हो, लेकिन नजदीकी बिंदु 25 सेंटीमीटर की मेरी ये आंखें की जो प्रॉपर लेंस है ये अभी देखो मोटा दिखाई दे रहा है, मोटा मतलब हेल्दी है, बढ़िया है। ये नियर बाय ऑब्जेक्ट को यहाँ पर मैंने रख दिया, 25 सेंटीमीटर के दायरे में रख दिया, 25 सेंटीमीटर थोड़ा दूर रख दिया, तो मैं आसानी से देखूंगा, मेरी छवि जो है वो यहाँ पर बन जाएगी। लेकिन अगर मुझे बहुत दूरी से कोई ऑब्जेक्ट दिखाई दे रहा है कि भाई पार्क के उस मैदान के दूसरी तरफ कोई खड़ा हुआ है और मुझे दिख रहा है, तो यानी कि वो इनफाइनाइट पे है, मेरी आंखों को थोड़ा जोर देना पड़ेगा उसको देखने के लिए। वहां आता है फार पॉइंट, ठीक है। ये आई लेंस हमारा कैसे हो जाता है, जब हम बहुत दूरी का देखते हैं तो पतला हो जाता है, ये देख रहे हो लेंस पतला हो चुका है। हम पास में देख रहे हैं तो लेंस रिलैक्स है, आसानी से हम नियर बाय ऑब्जेक्ट को देख सकते हैं। दूरी को देखने के लिए हमें थोड़ा सा लेंस को पतला भी करना पड़ता है, लेंस अपने आप क्या हो जाता है, पतला हो जाता है कि अच्छा अच्छा हम थोड़ा सा फोकस और ज्यादा बना लेते हैं। तो भाई दूरी के लिए यानी कि इनफाइनाइट पे अगर कोई भी ऑब्जेक्ट रखा हुआ है कहीं निरंतर कोई एक दूरी पर, तो उसे हम नियर और फार पॉइंट के तौर पे देखते हैं। क्लियर हुआ? तो ये हमारा एक पॉइंट पूछा जाता है कि नियर पॉइंट क्या है, फार पॉइंट क्या है। पावर ऑफ अकोमोडेशन की हमारी आंखें कितना एडजस्ट कर सकती हैं कि तुम पास लाओगे तो कितना पास जिसको मैं पढ़ पाऊँ, है ना, और कितना दूर जिसको मैं देख पाऊँ। तो हर किसी की एक सीमा है, हर किसी की एक लिमिट यहाँ पर जो है वो जानी जाती है। सेम चीज़ मैम आंखों की होती है। लेकिन हमें कुछ चीज़ें, भाई तुम एक बात बताओ मुझे, क्या चमगादड़ दिन में देख सकता है? क्या उल्लू दिन में देख सकता है? मुझे बताओ, चमगादड़ या उल्लू, ये जो जानवर तुम्हें रात में ही निकलते हुए दिखते हैं, क्या वजह है दिन में कहाँ गायब रहते हैं, क्यों गायब रहते हैं? कई बार कभी सोचना बैठ के ठंडे दिमाग से कि अगर कोई जानवर सिर्फ रात में ही निकल रहा है, कुछ तो वजह होगी ना कि भैया दिन में उसको दिखाई ही नहीं देता, दिन में उसको दिखाई ही नहीं देता। कोई उल्लू है, कोई चमगादड़ है, इसीलिए कहते हैं कि वो रात में जब उनको सब कुछ ब्लैक और वाइट हो जाता है तब दिखना शुरू होता है, और दिन में जितनी भी रंगीन चीज़ें हैं वो दिखाई नहीं देती हैं। तो इसके लिए भी हमारी आंखों में एक प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। इसके लिए हमारी आंखों में एक प्रोटीन पाया जाता है जिसे कहते हैं ऑप्सिन प्रोटीन। याद रखना, कोई पूछे आंखों में प्रोटीन है क्या, आप बोलोगे हाँ भाई है, ऑप्सिन प्रोटीन होता है, ऑप्सिन प्रोटीन। अब ये ऑप्सिन प्रोटीन क्या काम करेगा? ऑप्सिन प्रोटीन दो प्रकार के वर्णक बनाता है, एक कहलाता है रोडोप्सिन और एक कहलाता है आयोडोप्सिन। देखिए जितनी भी चीजें तुम्हें लिखवाई पढ़ाई जा रही हैं, हिंदी इंग्लिश सब में पूरे पूरे नोट्स मिल जाएंगे। मैं अभी पीडीएफ इसकी टेलीग्राम पर आपकी अपलोड करा दूंगी rankers gurukul ऑफिशियल पे। क्लास डेली चलती है, सेम टाइम सेम जगह, लेकिन आप एक काम जरूर करिएगा, जितनी भी चीज़ें कहते हैं ना रनिंग नोट्स बनाने बहुत ज़रूरी हैं, तो क्लास में रनिंग नोट्स साथ साथ में आप अपने कॉन्सेप्ट के भी बना सकते हैं, यही तुम्हें आगे मदद करेगा। जो रह जाए वो पीडीएफ से फिर आप नोट कर सकते हो, ठीक है भाई। तो रोडोप्सिन और आयोडोप्सिन, काम क्या है इनका कि मैम ये प्रोटीन का काम होता है रोडोप्सिन वाले का, ब्लैक और वाइट, जितना भी तुम्हारा काला सफेद दिखने में मदद करने वाला यही प्रोटीन पाया जाता है। काला और सफेद जो भी विजन है, जो भी दृष्टि है आपकी, उसमें ये जिम्मेदार होता है। और जो भी आपको दुनिया रंगीन दिखती है ना, कलरफुल दिखाई देती है, रंगीन चीजें नजर आती हैं, उस विजन में हमारा आयोडोप्सिन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, रोडोप्सिन और आयोडोप्सिन। दरअसल ये पाए जाते हैं कुछ कोशिकाओं के अंदर जो हमारे पर्दे पे लगे होते हैं। भाई आंखों में एक प्रोटीन है ऑप्सिन प्रोटीन, उसके दो वर्णक हैं, एक रोडोप्सिन और एक आयोडोप्सिन। रोडोप्सिन मदद करता है आपके ब्लैक और व्हाइट के लिए और आयोडोप्सिन मदद करता है रंगीन चीजें दिखाने के लिए। लेकिन मैम ये दोनों प्रोटीन जो है, ये जो पूरा ऑप्सिन प्रोटीन आप बता रहे हो, ये होता कहाँ पर है? ये पाए जाते हैं हमारे रेटिना के कोशिकाओं में। रेटिना में पाई जाती हैं एक रॉड सेल जिन्हें कहते हैं छड़ कोशिका। उस छड़ कोशिका में उपस्थित होते हैं ये रोडोप्सिन, और एक पाई जाती है शंकु कोशिका। शंकु कोशिका, शंकु कोशिका को कहते हैं कोन सेल। कोन सेल्स में पाए जाते हैं आपके ये वाले आयोडोप्सिन। तो याद रखना रोडोप्सिन अलग है, आयोडोप्सिन अलग है। रोडोप्सिन रॉड सेल से और आयोडोप्सिन कोन सेल से आपको याद रखना है। मैं तुम्हें एक बार इसको दिखा देती हूँ, देखो कुछ इस प्रकार से ये आपको नजर आता है। देखिए भाई, ये रेटिना है, ये इसका अंदर का भाग है, रेटिना वाला मतलब पर्दे वाला भाग। इस पर्दे वाले भाग में ना हमारे पास कुछ न्यूरॉन्स पाए जाते हैं। याद करो ब्रेन में बताया था कि न्यूरॉन होता है, मस्तिष्क में न्यूरॉन होता है जो हमारे सूचनाओं का सबसे छोटा भाग होता है, जो परिवहन करता है, जो उसको लेकर के जाता है। ऐसा ही कुछ न्यूरॉन्स हमारे पास ये रहे, ये बायपोलर न्यूरॉन्स होते हैं। वो पूछेगा आंखों में क्या है, और तुम कभी ये मत समझना कि मैम रेलवे है तो बड़ी आसान सी साइंस आएगी, कर लूंगा। चाहे कमीशन एसएससी वाला पूछे, अब तो खैर वेंडर चेंज हो रहा है, देखेंगे टीसीएस के अलावा किसको मिलती है जिम्मेदारी। लेकिन अगर हम बात करें आपके रेलवे में भी तो भाई बहुत भारी बढ़िया लेवल की साइंस आती है। केवल न्यूरॉन नहीं याद रखना, बायपोलर न्यूरॉन याद रखना है। बायपोलर मतलब इसके पास द्विध्रुवीय दिखाई देते हैं। ये देख सकते हो, ये तीन कलर होते हैं जो हमारी आंखें हमेशा देख पाती हैं। तीन कौन से? रेड, ब्लू, ग्रीन। इसके अलावा कुछ नहीं दिखता मैम। ये प्राइमरी कलर्स हैं, प्राथमिक रंग हैं जो हमारी आंखें देख पाती है। कौन कौन से? रेड, ब्लू और ग्रीन। इन तीनों का संयोजन बाद में अलग अलग रंगों को दिखाता है कि मैम अलग जितने भी रंग हैं वो सेकेंडरी होते हैं। तो ये हमारे कोन सेल्स हैं तीन, और बाकी ये सारे जो भी तुम्हें दिख रहे हैं ना, ये छड़ कोशिकाएं हैं, इनको हम रॉड सेल कहते हैं। इनके आगे बायपोलर सेल्स जो हैं वो लगे हैं। ये आपको दिखाई दे रहा है स्क्रीन पे सभी को? क्यों भाई, क्लियर है कि नहीं? जल्दी जल्दी से मुझे एक बार बताओ। और यार आज तुम लोगों ने ना बिल्कुल भी सेशन को शेयर नहीं किया है, एक बार फटाफट से जाइए क्लास को शेयर करके आ जाओ जिन्होंने भी अभी तक नहीं पहुंचाया है, जल्दी जल्दी से। क्लास तुम्हारी परसों हुई थी, कल तो हमने स्ट्रैटेजी सेशन लिया था ना, बिल्कुल, इसीलिए तो मैंने तुमसे कहा था कि छुट्टी नहीं होगी। और इतनी कंजूसी, मतलब जितने हमारे साथ यहाँ लाइव जुड़े हुए हैं, एक बार जल्दी से सेशन को लाइक कर देंगे, इस लाइक वाले बटन को दबा देंगे, आपकी कोई इन जीएसटी जो है वो यहाँ पे नहीं कट रही है। तो मैम ये वाला भाग रॉड का है ऊपर वाला, और ये कोन्स का होता है। तो यूजुअली आपसे पूछा जाए कि भाई रेटिना में कितने प्रकार के सेल्स होते हैं, आप बताओगे दो प्रकार के सेल्स होते हैं, एक रॉड होता है और दूसरा कोन होता है। तो आप लिख सकते हो कि ये हमारा उत्तल लेंस के साथ आंखों को हम देखते हैं, साथ में लेंस रेटिना पर वस्तु की वास्तविक और उल्टी, ये दो वर्ड याद रखना। खैर फिजिक्स में तुम और भी चीजें पढ़ोगे कि उत्तल लेंस से कैसे कैसे इमेज फॉर्मेशन होती है, हम फोकस पे रखें या कहाँ पे रखें, तो ये इमेज फॉर्मेशन अलग आएगी, बट आंखें जो बनाती हैं वो वास्तविक और उल्टी छवि बनाती हैं। दो प्रकार की छड़ और शंकु कोशिकाएं पाई जाती हैं। छड़ कोशिका का काम क्या होता है, ये हमारे लिए ब्लैक और व्हाइट कलर दिखाती है, और कोन वाली रंगीन दिखाती है, यानी कि ये शंकु कोशिकाएं हैं। इन्हीं के अंदर रोडोप्सिन और आयोडोप्सिन नाम का पिगमेंट पाया जाता है। क्लियर है कि नहीं है? तो इसे कहते हैं स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी 25 सेंटीमीटर, जिसको अभी हमने नियर पॉइंट कहा था।
Near point of vision, और इस रोग को कहते हैं मायोपिया। मायोपिया में आप देख रहे हो कि इमेज कहाँ बन रही है, रेटिना से पहले ही बन जाती है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि इसे शॉर्ट साइटेडनेस कहा जाता है या नियर साइटेडनेस का नाम देते हैं। ये ऐसा रोग है जिसे निकट दृष्टि दोष हिंदी में कहा जाएगा। आप यहाँ पर पास की वस्तुएं, निकट की वस्तुओं तो स्पष्ट से देख सकते हो कि मैम आस पास में मेरी कॉपी पे क्या लिखा है, लेकिन दूर खड़ा हुआ और टीचर दिखाई नहीं देगा। निकट चीजें दिख जाती हैं, दूर की नहीं दिखती, इसीलिए हम इसे कहते हैं शॉर्ट साइटेडनेस। ठीक है, निकट वस्तुएं दिखाई देती हैं, दूर की नहीं दिखती। यहाँ पर हमारी बेसिकली आंखों की जो आई बॉल होती है वो थोड़ी इलोंगेट हो जाती है, या फिर मैं कहूँ कि हमारी फोकल दूरी कम हो जाती है। भाई इमेज अगर पहले बन रही है तो फोकल दूरी तो अपने आप कम होगी मैम, और उसके कम होने की वजह से कहा जाता है मायोपिया हो गया है। इसको ठीक करने के लिए हमारे पास तो लेंस लगा होता है, उत्तल लेंस, इसको ठीक करने के लिए हम कॉन्केव लेंस लगाते हैं ताकि हमारा इस रोग से निवारण हो जाए। जो चश्मे पहनते हैं ना कि भाई पास का दिख रहा है दूर का नहीं दिख रहा, तो उस चश्मे में लगा होता है कॉन्केव लेंस। कई लोगों को प्रॉब्लम होती है, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ विटामिन ए यहाँ रोल प्ले करता है, कुछ हार्मोनल भी होता है, और कुछ चीज़ें यहाँ पर आपके एडिक्शन ऑफ फ़ोन या गलत तरीके से आप किसी टीवी स्क्रीन का इस्तेमाल कर रहे हो, इस वजह से भी आंखों के रोग बनते हैं। ठीक, तो मायोपिया को निकट दृष्टि दोष कहा। पास का दिखाई देगा, दूर का दिखाई नहीं देगा। ठीक कराओगे तो क्या लगवाओगे, कॉन्केव लेंस लगवाओगे। क्लियर है सबको? बताओ जल्दी से। ये तो मायोपिया था मैम, इसके अपोजिट में एक और काम करता है जिसे हाइपरमेट्रोपिया कहते हैं। ठीक है, जो स्क्रीनशॉट लेना चाहते थे एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, एक सेकेंड, इसका स्क्रीनशॉट जो भी लेना चाहते थे ले लीजिए आप, फिर मैं आगे बढ़ती हूँ। चलो नेक्स्ट कहलाता है हाइपरमेट्रोपिया। अब देखो हाइपरमेट्रोपिया में क्या होता है कि मैम मायोपिया में तो ना इमेज मेरी पहले ही बन गई थी, ये रेटिना है, रेटिना पर इमेज बन रही है तो आंखें नॉर्मल है। अगर इमेज रेटिना से हट के और पीछे कहीं चली जाए और वहां पे बने तो इसे कहते हैं दूर दृष्टि दोष। मतलब ऐसे व्यक्ति को दूर का तो दिख जाता है, पास का दिखाई नहीं देता, तब हम कहते हैं हाइपरमेट्रोपिया हुआ है, दूरदर्शिता जिसको कहा जाता है। ठीक है, इसे हमने नाम दिया है लॉन्ग साइटेडनेस, या जैसे उसको नियर साइटेडनेस कहा था इसको फार साइटेडनेस कहेंगे। यहाँ पर दूर की वस्तुओं को देखा जा सकता है लेकिन पास को नहीं देखा जा सकता। यहाँ पर फोकल लेंथ आपकी और ज़्यादा बढ़ गई है, इंक्रीज्ड फोकल लेंथ हो जाती है, आंखों की आई बॉल छोटी रह जाती है। ठीक है, कभी-कभी आई बॉल हमारी छोटी पड़ जाती है और पिछले केस में आई बॉल बड़ी हो रही थी इसलिए फोकस की दूरी कम पड़ गई थी। तो ऐसे दो रोग बनते हैं, उसमें हमने कॉन्केव लेंस लगाया ठीक कराने के लिए, यहाँ पर हम कॉन्वेक्स लेंस जो है उसको लगा देते हैं ताकि हम अपने इस रोग से निवारण कर सकें। क्लियर है कि नहीं, जल्दी से बताएंगे। पहला मायोपिया, दूसरा हाइपरमेट्रोपिया। ये जितने अभी तुम्हारे चमन खिल जाते हैं ना दो मिनट में कि अरे मैम ये तो हम सब कर लेंगे, तो बहुत सिंपल है। ये सिंपल चीजें जो तुम्हारे मन में तुरंत आती हैं कि कर लेंगे, बेटा कर तो लोगे, लेकिन जब तक मेहनत नहीं करोगे, जब तक उसको रिवाइज नहीं करोगे, जब तक चीज़ों पर कमांड नहीं बनाओगे, ये चीज़ कभी ना कभी दिक्कत करती ही रहती है। ठीक है, तो इसीलिए थोड़ा सा ध्यान है ना, कौन कहाँ जा रहा है कौन आ रहा है, ज़रा उस चीज़ को छोड़ दो। तुम्हें लग रहा है कि मैडम पढ़ा रही है, उनकी नज़र नहीं है, सब पर नज़र है, ठीक है, सब दिखाई दे रहा है कि कौन क्या कर रहा है, लेकिन फोकस ज़रा यहाँ बनाइए, क्योंकि मेरा भी एक ही ऑब्जेक्टिव है कि तुम्हें बेस्ट टू बेस्ट कंटेंट दिया जाए, तुम्हारा एक भी नंबर इस सेशन से बाहर नहीं जाना चाहिए, कि अगर सवाल आते हैं तो तुम प्रॉपरली अपने इस सेशन से सारे क्वेश्चंस को कर पाओ। ठीक, तो दो रोग हमने यहाँ पर मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया के देखे। अब देखिए कई बार क्या होता है, कई बार होता है कि मैम हमारा ना ये वाला, जैसे हमने अभी पढ़ा था कि लेंस क्या हो जाता है, ठीक से फोकस नहीं बना पाता। क्यों? क्योंकि लेंस को पकड़ने वाली मांसपेशी ढीली हो जाती है। इस रोग को कहते हैं प्रेस बायोपिया। वृद्धावस्था में हाइपरमेट्रोपिया इसका दूसरा नाम होता है कि भाई वृद्धावस्था के दौरान ये केस देखने को मिलते हैं। मुख्य तौर पे वृद्ध व्यक्तियों, जितने भी वृद्ध व्यक्ति होते हैं उनके अंदर होते हैं, यानी कि ओल्ड एज वाले लोगों में होते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी सीलियरी मांसपेशी जो है वो अकड़ जाती है या फिर उनकी पावर जो होती है देखने की वो बेकार हो जाती है, जिसकी वजह से जो लेंस है वो फोकस नहीं बना पाता। ठीक है, तो आप कह सकते हो कि भैया नेत्र अपनी जो समंजन क्षमता होती है उसे खो देता है और दूर और निकट की वस्तुओं को देख ही नहीं पाता। भाई बुढ़ापे तक आते आते ना पास दिखता ना दूर का दिखता, चश्मा चाहिए दोनों के लिए। तो ये कहानी बन जाती है। यहाँ पर ठीक कराते हैं बायफोकल लेंस के द्वारा। तो जो लेंस हम यहाँ इस्तेमाल करेंगे इनको ज़रूर याद रखना है क्योंकि ये पेपर में पूछा जाता है। हमने पहले वाले में मायोपिया में क्या लगाया था, कॉन्वेक्स लेंस लगाया था, सॉरी कॉनकेव लेंस लगाया था, फिर हमने कॉन्वेक्स लगाया हाइपरमेट्रोपिया में, अब लगा रहे हैं बायफोकल लेंस। क्लियर है? तो ये बुढ़ापे में याद रखिएगा कि जो हमारी ये सीलियरी मांसपेशी इस लेंस को पकड़े हुए है, ये आपकी क्या हो जाती है, ठीक से इसको होल्ड नहीं कर पाती हैं। तो प्रॉब्लम कहाँ है, वृद्धावस्था में है। बुढ़ापे में तो मैम सारी नसें हमारी कमज़ोर हो जाती हैं। ठीक है, तो वही बुढ़ापा वैसे ही इसीलिए कहते हैं बेकार चीज़ है। चलो अगला एक रोग आता है जिसमें लोगों को ना धुंधला दिखना शुरू हो जाता है। अब देखो तुम्हें ये वाला शब्द साफ दिख रहा है, वो नहीं दिख रहा होगा। क्यों नहीं दिख रहा मैम? क्योंकि वहां पे चीजें मेरी ब्लर होती चली जा रही हैं। वो ब्लर किस वजह से हो रहा है? क्योंकि रोग हुआ है एस्टिग्मेटिज्म का, जहां पर आपका फोकस जो है ना वो एक नहीं होता, बहुत सारे बन जाते हैं। कभी-कभी रात में देखा होगा ऐसे तारे से दिखाई देते हैं। नॉर्मली तो भाई किसी गाड़ी की लाइट आ रही है सामने से तो मैं क्लियरली देख पा रहा हूँ, एक इस प्रकार का एक बिंदु बनता है जिसे हम कहते हैं एक फोकस पॉइंट बन रहा है। कभी-कभी ये तारे से लगने लग जाते हैं, ये पूरी फोकस की वजह से, बिगड़ने की वजह से लाइट की रेज ऊपर नीचे आगे पीछे दिखाई देती हैं। इस रोग को कहते हैं एस्टिग्मेटिज्म, जहां पर फोकस पॉइंट एक नहीं होता। भाई ये रेटिना है तो यहाँ पर ही फोकस पॉइंट होना चाहिए, एक नहीं होता मैम, बहुत सारे फोकस पॉइंट बन जाते हैं। तो इस रोग को आप कह सकते हो मल्टीपल फोकल पॉइंट्स।
ठीक है, मल्टीपल फोकल पॉइंट्स इसको यहाँ पर कहा जाता है। I hope everything is clear, सब कुछ ठीक है, बफरिंग भी नहीं हो रही है बेटा, सब कुछ ठीक है ना, बफरिंग है ना कुछ है, थोड़ा ध्यान दे लो यहाँ पे। इसी रोग को कहते हैं एस्टिग्मेटिज्म, मल्टीपल फोकस पॉइंट। तो देखो रोग बहुत सारे हैं हमारी आंखों के अंदर। ये एक पूरा चार्ट होता है जिस चार्ट के थ्रू डॉक्टर आपका चेकअप करता है, विजन एक्विटी टेस्ट कहते हैं। कई बार कराया होगा आंखों की जांच तो उसमें आप जाते हो, इस टेस्ट को नाम देते हैं विजन एक्विटी टेस्ट, आंखों की जांच नॉर्मली कहते हैं। और ये चार्ट जो बना हुआ है ना, इसको कहते हैं स्नेलर्स चार्ट, स्नेलर का चार्ट। इस चार्ट पर जितना भी लिखा हुआ है, हम एक डिस्टेंस मेंटेन करके चलते हैं कि भाई एक सेंटीमीटर तक, कितने भी सेंटीमीटर तक तुम्हारा छः बाई छः है कि नहीं। तो ये सेंटीमीटर होते हैं, यहाँ पर अगर प्रॉपर आपको दिख रहा है तो आप कह सकते हो कि हाँ आंखें आपकी सही हैं। अगर थोड़ा बहुत कम बढ़ती है तो इससे हम अपने पॉइंट्स को यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हैं कि ये पहला वाला ही दिखाई दे रहा है, दूसरी लाइन दिख गई, तीसरी दिख गई, कहाँ तक तुम देख पा रहे हो। ये दूरी है, जिस न्यूनतम दूरी तक आप देख सकते हैं वो दूरी आपकी यहाँ पर बताई जाती है कि कितने नंबर का चश्मा चढ़ेगा, वो नंबर यही वाला होता है, वो इसी टेस्ट से आइडेंटिफाई किया जाता है जिसको स्नेलर का चार्ट कहते हैं। जब भी आप आंखों की जांच कराते हो ना तो यही वाला भाग होता है वो। क्लियर? तो इस प्रकार की चीजें हैं। बाकी आंखों में इन्फ्लेमेशन हो गया तो ट्रैकोमा, आंखें सूज गई, स्वेलिंग आ गई है ना, ये देख रहे हो लालिमा सी आ गई है, आंखों में जलन हो रही है, कंजक्टिवाइटिस का रोग बन जाता है। कभी कभी चीजें जैसे हम कहते हैं ना भेंगा सा व्यक्ति हो गया, मतलब उसका ओरिएंटेशन बिगड़ गया है। ये देख रहे हो एक आंख अंदर और एक बाहर की तरफ ऐसे हो जाती है। ये देखो एक आंख की जो प्रॉपर पुतली है वो बीच में है, दूसरी वाली इनवर्ड शिफ्ट हो गई है, किसी में नीचे हो गई है, किसी में ऊपर हो गई है, किसी में साइड हो गई है। तो ये बीमारी स्ट्रैबिस्मस वाली कही जाती है। तो आंखों का एक रोग तो है ही नहीं मैम, आंखों में बहुत सारे रोग हैं। और उसी में एक रोग ये भी आता है कि जब आंखों में हमारे आंसू बनते हैं, कहाँ से बनते हैं? लेक्रिमल ग्रंथि से बनते हैं। और वो लेक्रिमल ग्लैंड जो होती है वो आपकी आंखों के बिल्कुल कोने पर पाई जाती है, ये देख सकते हो, अश्रु ग्रंथि जिसे हम कहते हैं, ठीक है। ये वाला भाग है अश्रु ग्रंथि का जो आंसू बनाती है। ये नलिका है जहां से आंसू आपके बन के तैयार होके चले आते हैं भाई तुम्हारी आंखों में, ठीक है। विटामिन ए की जब कमी होती है ना तो यही वाली अश्रु ग्रंथि सूख जाती है। हम कहते हैं कि हमारे आंसू सूख गए हैं, दरअसल यहीं से आंसू नहीं बनते। क्यों नहीं बनते? विटामिन ए की कमी हो गई है। क्लियर? तो ये भाग होता है आंखों का। कई बार देखा होगा कि आंखों में इन्फेक्शन हो जाता है, स्टाइस का नाम दिया जाता है, मतलब इस जगह पर, यहाँ पर जहाँ काजल लगाती है ना लड़कियां, वहां पर आपके कुछ सूजन सी आ जाती है, कुछ इस प्रकार के दाने दाने से बन जाते हैं। तो ये भी आपकी ग्रंथियां होती है यहाँ पर आंखों के अंदर। एक तो होती है लेक्रिमल, जिसको हमने नाम दिया अश्रु ग्रंथि, ठीक है। दूसरी होती है हमारी मीबोमियम, ये वाला जो यहाँ पे लगा होता है मीबोमियम, कई बार आपने देखा होगा आई फ्लू हो जाता है तो आपकी आंखों में सुबह उठते हो तो कुछ कीचड़ सी नजर आती है, ये यहाँ से बनती है, इसे हम कहते हैं मीबोमियम ग्रंथि। तो भाई देखो बहुत सारी ग्रंथियां हैं, उनमें दो मुख्य हैं, एक अश्रु ग्रंथि जो आंसू बनाती है और एक होती है ये मीबोमियम ग्रंथि जहां पर ये पाई जाती है। और इसी के इन्फेक्शन को अगर इसमें किसी प्रकार का कोई संक्रमण हो जाता है तो आप क्या लगाते हैं, मतलब तो आप उस रोग को कहते हैं स्टाइस। ठीक, तो ये है मानव की आंखें। आशा करूंगी सबको यहाँ पे बढ़िया तरीके से समझ में आ गई होंगी। ये चैप्टर में मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है ना, देखिए वो जानना बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। ऐसा नहीं कि मैम हम पढ़े जा रहे हैं पढ़े जा रहे हैं, पीएचडी कर ली लेकिन हमें ये नहीं पता कि भाई पहुंचना कहाँ पर है। तो चैप्टर की थ्योरी को समझिए और फिर उसके सवालों को लगाइए, ये मेन ऑब्जेक्टिव रहता है। भाई सबको क्लियर हुआ कि नहीं? एक थम्सअप का साइन जल्दी से मुझे शेयर कर दो। अगर क्लियर हो गया है तो मुझे भी पता चले कि आपको चीज़ें जो है वो समझ में आ गई हैं। सेशन को लाइक कर देना और फटाफट से एक थम्सअप का साइन शेयर कर देना ताकि क्लियर हो जाए कि हाँ भैया आपको समझ में आ गई हैं। अब मुझे बताओ इस सवाल का उत्तर क्या होगा। अब तुम्हें कुछ सवाल लगाते हैं यहाँ पे, बताइए। चलो क्लियर हो गया, बहुत अच्छी बात है। अब जरा इस क्वेश्चन का आंसर लगाओ कि इस सवाल का सही उत्तर यहाँ पर क्या होगा कि एक व्यक्ति जो पास की चीजें तो देख सकता है लेकिन दूर का साफ नहीं देख सकता, क्या कहा जाता है? कैटरैक्ट, प्रेस्बायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया या मायोपिया? बिल्कुल सही। तो अब बता सकते हो ना कि पास का दिख रहा है मैम, दूर का नहीं दिख रहा। ऐसी आंखों को हम कहते हैं मायोपिया, निकट दृष्टि दोष। आया मजा कि नहीं? क्यों भाई आया मजा? जब कॉन्सेप्ट पे क्लैरिटी है, मैं तुम्हें कभी नहीं कहती कि वो 10-15 सवाल करके चले जाओ। मैं हमेशा ये कहूँगी थ्योरी पहले करके जाओ, फिर आगे सवाल मर्जी चाहे जितने लगाओ। ठीक है, तो एक असली मूल मंत्र यही है, थ्योरी पर पहली कमांड, कभी भी किसी भी एग्जाम के लिए। फिर करेंगे ढेर सारे सवाल। So answer is myopia. I hope कि ये क्लियर होगा सबको। ये RPF constable में पूछा जा चुका है कि ये आपकी मायोपिया वाली आंखें हैं जहां पर रेटिना पर छवि ना बन के कहीं यहाँ पहले ही बन जाती है। ठीक है, इसे कहते हैं मायोपिया। चलो भाई नेक्स्ट बात करेंगे आपसे कुछ अन्य प्रश्नों के बारे में, देखेंगे कितनी चीजें कितने पानी में आप लोगों की। सो, नेत्रदान के दौरान प्रयुक्त नेत्र का कौन सा भाग आप डोनेट करते हैं? जब आप आई डोनेट करते हो ना तो कौन सा भाग डोनेट करते हो? रेटिना है, आई लेंस है, कॉर्निया है या कंप्लीट आंखें कर देते हो? बताइए। कभी भी किसी से जेलसी मत रखना, अगर मजा आ रहा है चीज़ों का तो ज़रूर से पहुंचाइएगा। मतलब चैप्टर क्लियर होना चाहिए मैम, पढ़ के ऐसा लगे कि हाँ आज कुछ पढ़ा है, आज वाकई में कॉन्सेप्ट में क्लैरिटी मिली है। चाहे हमने आधे घंटे पढ़ा, चाहे हमने दो घंटे पढ़ा, लेकिन मिला, क्लैरिटी मिली हमें। ठीक है, तो सेशन को ना डोनेट नहीं करते, ना आंखों का लेंस डोनेट करते, ना पूरी आंख डोनेट करते, हम सिर्फ कॉर्निया वाला भाग डोनेट करते हैं। कॉर्निया कौन सा? ये बाहर का जो हमारा ट्रांसपेरेंट भाग होता है उसको डोनेट कर दिया जाता है।
चलिए अगला सवाल देखो। Amount of light entering into the eye is controlled by, आंख में जो प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा है इसको कौन नियंत्रित करता है कि कितनी मात्रा आंखों के अंदर आ रही है, इसको नियंत्रित कौन करेगा? कॉर्निया, रेटिना, कोरोइड या फिर आइरिस? बताओ भाई जल्दी से, नियंत्रित कौन करता है? कॉर्निया कैसे करेगा मैम? कॉर्निया तो ट्रांसपेरेंट भाग है, रेटिना पे इमेज बन रही है, ठीक है, कोरोइड पीछे की तरफ चला गया कॉर्निया के, तो आइरिस वाला ही भाग होगा कि अचानक से टॉर्च जला दी किसी ने आकर के तुम्हारे सामने तो तुम्हारी आंखें सिकुड़ गई, ठीक है, और कहीं धूप से बाहर जा रहे हो, शौक लग गया, आंखें खुली की खुली रह गई, तो उसे हम आइरिस वाला भाग कहते हैं। यही है आंख की पुतली वाला भाग आइरिस का, जो आपके पूरी तरह से लाइट जो भी एंटर कर रही होगी उसको कंट्रोल करने का कार्य करता है। इसी प्रकार से अगला सवाल, image of object is formed on the which भाग, मतलब which part, बताओ जल्दी से। वस्तु का प्रतिबिंब आंख के किस भाग पर बनता है? बहुत ही बढ़िया तरीके से देखो, मैं तो बहुत ज्यादा खुश हूँ कि भाई आप लोगों के लिए लगभग हमने सत्रह अठारह दिन जी जान लगाकर बढ़िया से बढ़िया कंटेंट दे करके कम से कम आप इस टाइम पर ये कह सकते हो कि हमें थ्योरी पे कमांड हो चुकी है, ठीक है। बाकी आपने कितना अटेंड किया ये आपके ऊपर है, अगर नहीं किया हो किसी ने भी तो आप सभी एक काम कर लेना, अपने प्लेलिस्ट में जाइएगा, सारी क्लासेस अवेलेबल हैं जिसकी भी अब तक नहीं हो पाई है, कर लेना एक बार। आगे हम अभी आप लोग का चैप्टर पढ़ेंगे रेस्पिरेशन सिस्टम का, श्वसन प्रणाली का, फिर एक चैप्टर पढ़ेंगे आप लोगों का जिसे हम कहते हैं हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन, आनुवांशिकता और भिन्नता और जितना भी विकास हुआ है उन सभी चीज़ों के ऊपर। तो अभी चैप्टर रह गए हैं, उन्हें भी हम कवर करेंगे। कहाँ पर इमेज बनती है? बहुत बढ़िया उत्तर, ऑप्शन नंबर सी रेटिना यहाँ पर हो जाएगा। इमेज कहाँ बनेगी मैम? रेटिना वाले भाग पर बन जाती है, किसी और पर हमारी नहीं बनती। अगला क्वेश्चन है कि in the retina of eye cells present for colour differentiation, रंग विभेदन के लिए हमारी नेत्र में पर्दे पर कौन से कोशिकाएं पाई जाते हैं? रॉड है, शंकु है, कॉर्निया है, कोरोइड है, क्या होगा आंसर? क्या होगा इसका सही उत्तर? बिल्कुल देखो तैयारी पूरी करो, मेरा मानना तो यही है तैयारी पूरी करिए। आपके लिए देखिए rrb alp का ये कंप्लीट बैच भी आ रखा है, जिस बैच के अंदर आपको पूरी theory, live classes, doubt session सब मिल रहा है रेलवे के लिए खास तौर पे, जिसमें आपके कंप्लीट टीचर्स आपको पूरी पूरी तैयारी करा रहे हैं। मात्र छः सौ निन्यानवे रुपये में एक साल की वैलिडिटी है। धर्मेंद्र सर मैथ्स पढ़ा रहे हैं, रीजनिंग अभिमन्यु सर करा रहे हैं, ठीक है। मैं उसमें बायोलॉजी का पोर्शन आपको करा रही हूँ। आरजी विक्रमजीत ऐप पर एक बैच आप लोगों का चल रहा है, जिसने नहीं डाउनलोड किया हो एक बार ज़रूर से क्या कर लेना, डाउनलोड कर लेना। बाकी आप लोगों के लिए ना कंप्लीट जो आने वाले अपने साइंस की तैयारी करने वाले हो किसी भी एग्जाम में, तो साइंस स्पेशल बैच आ चुका है जिसके अंदर आपका कंप्लीट साइंस हम आपको कराएंगे फॉर ऑल योर एग्जाम्स। अच्छा, ये बैच रहेगा चार सौ निन्यानवे में, दो साल की वैलिडिटी रहेगी, ये एप्लीकेशन है आपकी, इसी पर आपका रहता है। लेकिन देखो मेरा सजेशन क्या रहेगा, आप जब भी तैयारी करो तो ऐसी करो कि हर प्रकार से हर एग्जाम में तुम्हें हर सब्जेक्ट में फ़ायदा मिले।
आपके लिए मैं यही सलाह दूंगी कि आपका जो कॉम्बो स्पेशल बैच है ना, ये बेटा सबसे सही चीज़ है आपके लिए जो हम लेकर आए हैं। 18 मार्च से ये बैच आप लोगों का, मतलब आज से ही बेसिकली स्टार्ट हो रहा है। और हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर आपका गणित, मैथ्स, रीजनिंग सारा कुछ पार्ट जो है वो चल रहा है। पूरी इंग्लिश आएगी, पूरी मैथ्स, पूरी रीजनिंग आपको विक्रमजीत सर करा रहे हैं, मैथ्स आपके आदित्य सर हैं, इंग्लिश में प्रशांत सर हैं और जीएस की पूरी की पूरी टीम आप लोगों के साथ है, जहां बायो का पोर्शन मैं आपको कवर करा रही हूँ। तो आप चाहते हो ना तो complete for all your exams, prelims plus mains, आपके एसएससी में, रेलवे में, हर एग्जाम में फायदा करेगा। 18 तारीख यानी कि आज से ये शुरू हो चुका है। मात्र 2699 में 2 साल की वैलिडिटी इसमें आपको दी जा रही है। एप्लीकेशन आपके सामने है, डाउनलोड जरूर से कर लेना क्योंकि ये आप ही के लिए क्या है, खास है, ठीक है। और इस क्वेश्चन का आंसर आज आप लोग मुझे बताने वाले हो भाई होमवर्क में। होमवर्क में यानी कि मैम क्लास खत्म होने के बाद कि कौन सी ऐसी कोशिकाएं हैं जो कि हमारे कंट्रोल करती हैं कलर को, कि किस भाग से हम कलर को कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आज का आपका होमवर्क क्वेश्चन रहेगा। मतलब बहुत ही बढ़िया तरीके से आज चैप्टर छोटा था तो समय कम लगा, चैप्टर ज़्यादा होता तो हम उसको ज़्यादा टाइम में भी करते। तो टाइम का बाउंडेशन हमारी क्लास में नहीं है, आप भी जानते हैं। हम सिर्फ और सिर्फ किस पर फोकस करते हैं कि आपका चैप्टर पूरा हो जाए। तो आशा करूंगी सभी को मानव की आंख से जुड़े हुए सारे फैक्ट्स अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। भैया वही है जो अल्ट्रा एच डी प्रो मैक्स, मतलब सारे आईफोन फेल हैं इसके सामने, ये वो आंखें हैं। तो बढ़िया से अपनी आंखों का ध्यान रखो, हेल्दी खाना खाओ, विटामिन ए बढ़िया तरीके से खाइए। और इस क्लास की पीडीएफ के लिए आपने rankers gurukul टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना है ताकि आपके पास पूरा पूरा जो पीडीएफ है वो तुरंत क्लास के बाद पहुंचा दिया जाए। ये क्लास कैसी लगी मुझे कमेंट करके और आंसर्स के साथ ज़रूर से बताइएगा। Have a very good day, thank you so much.